नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड, UPSC CDS Notification 2021 का जो है आउट हो चुका है। टोटल जो पद है आपको 345 भर्तियां हैं एयरफोर्स में और नेवी में, इंडियन आर्मी में। तो नोटिफिकेशन आज जारी हो चुका है। यूपीएससी सीडीएस का नोटिफिकेशन जारी, इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में 345 भर्ती है। तो चलिए खबरों को हम लोग विस्तार से जान लेते हैं। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि EXAM STORE लगातार आपके लिए latest update लाता रहता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स चेक इट. तो फ्रेंड, ये जो खबर आई हुई बिल्कुल लेटेस्ट 28 अक्टूबर 2020 को पाँच बज के पच्चीस मिनट पर आई हुई है। तो बिल्कुल लेटेस्ट खबर है, आप लोग देख सकते हैं। ग्रेजुएट युवाओं के पास आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में अफसर बनने का शानदार मौका है। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी ने combined defence services examination CDS 2021 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में कुल 345 पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। चयनित होने वाले उम्मीदवारों को प्रशिक्षण के लिए संबंधित अकादमियों में भेजा जाएगा। आयोग ने इन पदों के लिए महिलाओं और पुरुषों से आवेदन मांगे हैं। योग्य और इच्छुक अभ्यर्थियों को इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। U P S C online dot N I C dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम जो तिथि है 17 नवंबर शाम 6 बजे से है। एकेडमी के अनुसार रिक्तियों का जो विवरण है, Indian military academy IIM Dehradun पद जो है 100 और वहीं Indian naval academy INA Ezhimala में 26 है। वहीं airforce academy AFA Hyderabad में 32 पद हैं। अब हम बात करते हैं officer training academy OTA Chennai पुरुष में पद जो है 170 है और शॉर्ट सर्विस कमीशन पुरुषों के लिए है। Officer training academy OTA Chennai महिला के लिए टोटल 17 पद हैं। एज की बात कर ले, आयु सीमा IMA अभ्यर्थी का जन्म 2 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले और 1 जनवरी 2003 के बाद न हो। नेवल एकेडमी की बात कर ले तो अभ्यर्थी का जन्म 2 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले और 1 जनवरी 2003 के बाद न हुआ हो। AFA अभ्यर्थी का जन्म 2 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले और 1 जनवरी 2002 के बाद न हुआ हो। शैक्षणिक योग्यता देखते हैं तो IMA मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में बैचलर डिग्री प्राप्त हो। नेवल एकेडमी के लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से इंजीनियरिंग में बैचलर डिग्री प्राप्त हो। एयरफोर्स एकेडमी के लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बैचलर डिग्री, 12वीं में फिजिक्स व मैथमेटिक्स का अध्ययन किया हो या इंजीनियरिंग में बैचलर डिग्री प्राप्त हो। चयन आपका लिखित परीक्षा और इंटरव्यू से होने वाला है। फीस जो आपकी रहने वाली है, महिला S T, S T, S C, S T वर्ग को छोड़कर अन्य सभी वर्गों के लिए दो सौ रुपये फीस देनी होगी। महिला एस सी, एस टी वर्ग के लिए कोई फीस नहीं है। फीस का भुगतान ऑनलाइन मोड या किसी भी एसबीआई ब्रांच से हो सकता है। ठीक है दोस्तों, पूरा नोटिफिकेशन आपको बता दिया। अगर इसका नोटिफिकेशन आपको पढ़ना है तो Telegram चैनल पर आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जाके देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।